मध्य प्रदेश में कोरोना महामारी के चलते नई गाइडलाइन जारी की गई है। प्रदेश के ग्रफ मंतिरी नरुत्तम मिश्णा ने पूरी जानकारी दी है। जिसमें खासकर ग्रणेश पांडालों को अनुमती नहीं दिये जाने और इत पर सामुई कारिक्रम नहीं होने की भी बात कही है। बहपाल से ताहीर खान की रिपोर्ट। की ओर से दस लोगों और बधुबक्ष की ओर से दस लोगों सिर्फ इतने लोगों को लिए अनुमती दी जाएगी। बैभाहिक कारिक्रम के अलावा अंतेश्टी में अगर वीस लोग से जादा लोग नहीं जा पाए। जन्म दिन है, रिंग सेने मरी हैं। और इस तरह के जो कारिक्रम होते हैं, मांगों इक, इनमें भी संख्या इश्यत कर भी है कि कहीं की दस से जादा लोग एक साथ इकते नहीं होते हैं। आज यह भी प्रात्न में आपके माध्यंजे करना चाहुआ, उन मूर्तिकारों से जो भगवान शरी गणेश जी की मूर्तिकों बनाते हैं испना की कृत्रमा को बनाते हैं, कि कुकि सरकार में ऐसा तयकिया है कि कहीं भी पंडाल की अनमती नहीं नी जाएगी कहीं भी बड़ी पूर्ती इस्थापिद करने की अनमती नी जाएगी आज अग्ले से नहीं मनेगा और नहीं बिसरजन सावजिक होगा एक एक दो दो लोग ही रतमाय स्थाफित करने वाले जाए इसी तरह से इद जो 31 तारिक को है इद में भी अब सामुईद कारिक्रम नहीं होगा सामुईद नवाज अधा नहीं होगी अपने अपने घर पर इद का कारिक्रम बुख करेंगे यही जिस तरह से गणे जी के विसरजन का कोई साम अपने कारिक्रम नहीं होगा ऐसे ताजिया करी विसरजन का उनका कारिक्रम नहीं होगा यहाँ मैं एक बात का अल लिक और करना चाहूँगा कि मंद्र और मस्जिद गिरजागर और बुर्द्वारे सभी पर एक बार में पांस से ज़्यादा लोग इकटिन नहीं होना है आज के बाद यहां जो मुल्वी साहब हैं, पुजारी हैं, पढ़ना है, चर्च में फादर हैं, उनसे प्रातना है, आज जोड़के के पांस से ज़्यादा लोगों को एकत्रित बो नहीं होने दें, पर इसका पालन करा हैं, कमिशनर आईजी, एस पी कलेक्टर, यह इस बिवस्ता को देखें, कोई भी साहब जेक इस्तानों पर भीड एकटि होना ही नहीं चाहिए, ऐसी सरकार की इच्छा है, जल्दी ही ग्रह वि वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें, और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें